KP news देखना शुरू कर चुके हैं आप, मैं सीमांत हूँ। आज एक अपडेट निकल के आया था सुबह सुबह कि दुर्ग के इंडस्ट्रियल हब Rasmada में Rasmada में एक कंपनी है, Raipur steel power limited company, जहाँ पर एक मजदूर की मौत हो गई है। Blast हुआ था, Blast के आसपास बहुत सारे मजदूर थे, जिसमें से तीन मजदूर उसकी चपेट में आए थे। एक की मौके पर मौत हो गई थी, दो का इलाज चल रहा था। तो इस पे एक बड़ा अपडेट ये आया है कि जिस जिस रिपोर्टिंग के लिए मैं सुबह गया हुआ था, जो तफ्तीश से रिपोर्ट मैंने दिखाई है, उसमें एक बड़ा अपडेट ये भी आया है कि वहाँ के जो डायरेक्टर हैं संदीप गर्ग, उनकी तरफ से भी एक बयान आया है और परिवार वालों से हमने बात करने की कोशिश की तो उन्होंने भी ये बताया था कि कंपनी की तरफ से तत्काल पंद्रह लाख रुपए का चेक उस मजदूर परिवार को दिया गया था जो उस Blast की चपेट में आ गया था। दरअसल प्रियंका एसोसिएशन कंपनी है जिसका जिसके तहत वो ठेका मजदूर वहाँ पर Blast फर्नेस के लिए आए हुए थे और वहाँ पर काम चल रहा था। उसी दौरान अचानक रात के समय एक Blast होता है। Blast में खेमलाल साहू की मौत हो जाती है। मौत के बाद तत्काल जो है, मौत के बाद कंपनी ने परिवार वालों से लगातार संपर्क साधा, उनसे बातचीत करते हुए उन्हें तत्काल पंद्रह लाख रुपए का चेक, पचास हज़ार रुपये कैश उनको तत्काल दिया और उसके बाद उनके बच्चों की पढ़ाई का ज़िम्मा उठाते हुए और जो बाकी के दो मरीज थे, जिसमें से एक का पैर फ्रैक्चर हुआ है और एक को भी गंभीर चोटें आई हैं, उनको भी देखते हुए उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया था। लगातार उनके भी परिवार वालों के साथ संपर्क इस कंपनी के जो डायरेक्टर हैं उनके ज़रिए और उन तमाम प्रबंधन के ज़रिए उन तक संपर्क साधा जा रहा था। तो ये एक जो बड़ा अपडेट सुबह निकल के आया था कि Blast हुआ है और Blast के बाद तीन लोग उसके चपेट में आए थे, एक की मौत हो गई थी। तो मौत जिस खेमलाल साहू की हुई थी उसके परिवार वालों से जब हमने बात करने की कोशिश की थी तो हालांकि उन्होंने सामने न आकर बल्कि उसके पीछे से उन्होंने ये बताया कि कंपनी ने जो है अपनी तरफ से जो चेक दिया है, पैसा दिया है और इलाज और बच्चों की पढ़ाई को लेकर के पूरी तरह से और कंपनी में रहकर का, कार्यरत कंपनी में रहकर के जो भी तमाम क्रियाकलाप होते हैं वो सारी फुलफिल की गई थी। कंपनी से मिलने वाले रकम के साथ साथ जो सिक्योरिटी एक प्रदान होती है वो सारी चीज़ें दी गई हैं। हम लगातार वहां की तस्वीरें दिखा रहे थे, वहां से अपडेट में जुड़े थे। फिलहाल ये बड़ा अपडेट निकल के आया है। जो वहां के डायरेक्टर हैं संदीप गर्ग, उन्होंने बात करते हुए क्या कुछ कहा है आपको सुनाते हैं।
सच्चाई ये है, कल रात को ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट पे हमारी company Raipur power and steel limited में बीस टन की भट्टी Blast हुई, जिसमें तीन लोग झुलसे हैं, जिसमें दो जले हैं, जिसमें एक की डेथ हो गई है।
और जो सेकंड पर्सन है वो फिफ्टी परसेंट अभी सेक्टर नाइन हॉस्पिटल से खबर आ रही है, जिसमें वो झुलसे हैं, जले हुए। जिनकी डेथ हुई है वो कॉन्ट्रैक्टर कर्मचारी है प्रियंका एसोसिएट से, और ईएसआई में कवर्ड है। उसके बावजूद कंपनी ने पंद्रह लाख रुपए का चेक और पचास हज़ार रुपये कैश धनराशि उनको दी गई है। पूरी कंपनी परिवार के साथ खड़ी है। जो भी सहायता होगी पूरी कंपनी उनके साथ हमेशा रहेगी। सेकंड जो झुलसे हैं सेक्टर नाइन हॉस्पिटल में उनका इलाज चल रहा है और जिनके पाँव में छोटा फ्रैक्चर है उनका आरोग्यम हॉस्पिटल में इलाज चल रहा है और सभी को हर एक चीज़ की सहायता दी जा रही है। नहीं, हमारे यहाँ पे हर समय एंबुलेंस तैनात रहती है, साठ सत्तर आदमियों की सिक्योरिटी टीम है, सेफ्टी इंचार्ज है। इमीडिएट जैसे हादसे का पता चला सभी लोगों को तत्काल हॉस्पिटल लेके गए ले जाया गया।
तो ये खबर थी Rasmada से जो जिसकी रिपोर्टिंग हम करने गए थे, उसके बाद जो अपडेट आया वो भी हमारी जिम्मेदारी थी कि हम आप तक ज़रूर पहुंचाएं। आगे और क्या अपडेट आता है और सेफ्टी को लेकर के क्या चाक चौबंद वो करते हैं, हम उनसे भी बात करेंगे और आपको बताएंगे, आप तक पहुंचाएंगे। और आपके पास आसपास भी ऐसा कोई, ऐसी कोई घटना घटती है या कोई ऐसी चीज़ें हैं जो आप हम तक खबरों के माध्यम से या चाहते हैं कि आपके आसपास कोई ऐसी चीज़ें हैं जो खबर का रूप ले सकती हैं, तो बिल्कुल हम तक पहुंचा सकते हैं, भेज सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में हमने नंबर दिया हुआ है, उस नंबर पे बाकायदा आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। शुक्रिया।